हेलो बच्चों।
हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है आपका नए लेक्चर में। आज के लेक्चर में बेटा हम रेजोनेंस समझेंगे, रेजोनेंस इफेक्ट हम पढ़ने वाले हैं, लेकिन उसके पहले हम रेजोनेंस के बारे में बेसिक अंडरस्टैंडिंग आज बनाएंगे, फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में रेजोनेंस इफेक्ट या मेसोमेरिक इफेक्ट को अच्छे से समझ सकते हैं। ठीक, तो सबसे पहले सभी लोगों का welcome इस लेक्चर में, जीओसी का लेक्चर नंबर थ्री रेजोनेंस आज हम पढ़ेंगे। तो रेजोनेंस पढ़ने के लिए सबसे पहले आपको कंडीशंस पता होनी चाहिए। क्या कंडीशंस हैं बेटा यहां पर, बहुत ध्यान से मेरे साथ पढ़ते जाएंगे, आपको पूरी कंडीशन समझ में आ जाएंगी। देखो क्या कह रहे हैं, रेजोनेंस की जरूरत क्यों पड़ी। अगर हम बेसिक अंडरस्टैंडिंग रखें कि हम ये पढ़ क्यों रहे हैं, सबसे पहला सवाल तो ये आना चाहिए दिमाग में। तो हम ये बेटा इसलिए पढ़ते हैं कि पॉइंट पढ़ लो, है ना, क्या, when a single Lewis structure is incapable to explain property of a molecule then we need two और मोर स्ट्रक्चर्स। मतलब कोई एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर उस मॉलिक्यूल की सारी प्रॉपर्टी एक्सप्लेन नहीं कर पा रही होगी, इसलिए हमें एक से ज्यादा स्ट्रक्चर की जरूरत पड़ती है। ठीक, इन्हीं स्ट्रक्चर को हम बेटा क्या बोलते हैं, resonating structure. These structures are called RS. RS का मतलब फुल फॉर्म लिखना चाहो तो क्या लिखोगे, रेजोनेंस स्ट्रक्चर। क्या बोलोगे बेटा, रेजोनेंस स्ट्रक्चर। ठीक है, अगला पॉइंट पढ़ेंगे। ये जो आरएस हम बनाते हैं, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो बनाते हैं, वो होते हैं हाइपोथेटिकल। बट हाइपोथेटिकल तो हैं, लेकिन must be valid Lewis structure. इसका मतलब क्या है, उसका लुईस स्ट्रक्चर तो सही होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कार्बन पांच पांच बॉन्ड बना रहा है, नाइट्रोजन पांच पांच बॉन्ड बना रहा है, ऐसा थोड़ी करना है। तो वैलिड लुईस स्ट्रक्चर होना चाहिए, लेकिन वो सिर्फ हम प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन करने के लिए बनाते हैं, मतलब हाइपोथेटिकल स्ट्रक्चर होते हैं। ठीक, जबकि एक्चुअल स्ट्रक्चर क्या होता है, आरएच, जिसको क्या बोलते हो बेटा, रेजोनेंस हाइब्रिड, रेजोनेंस हाइब्रिड बोलते हो। ठीक है, ये ई ज्यादा आ गया एक, इसको हटा दो। रेजोनेंस हाइब्रिड नाम है, ठीक, डी आएगा लास्ट में। रेजोनेंस हाइब्रिड नाम है आरएच का। ठीक, अब ये वाला एक्चुअल स्ट्रक्चर क्यों होता है, पढ़ें जरा। RH has lowest energy so RH is most stable. मतलब होता क्या है, कोई एक स्ट्रक्चर होता है, उसके हम वेरियस रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाते हैं जो कि हाइपोथेटिकल होते हैं। उन स्ट्रक्चर की हेल्प से हम रेजोनेंस हाइब्रिड यानी कि एक्चुअल स्ट्रक्चर बनाते हैं, और वही एक्चुअल स्ट्रक्चर बेटा क्या होता है आपका, उसी से ही आप एक्सप्लेन कर सकते हो सारी प्रॉपर्टी, वही स्ट्रक्चर आपका आरएच कहलाता है। ठीक, वही एक्चुअल स्ट्रक्चर है आपका। ठीक है, तो ये सारे के सारे पॉइंट एक बार फिर से आप रीड करो, मैं थोड़ा साइड में खड़ा हूं, आप रीड करो पॉज करके, फिर मैं आपको समझाता हूं कि आगे की कहानी क्या है। मतलब हम ये सारे पॉइंट पढ़कर इससे हम एक्सप्लेन करेंगे एग्जाम्पल से। ठीक है, कर लिया पॉज, रीड कर लो, आराम से रीड कर लो, मैं आगे बढ़ रहा हूं। ठीक है।
चलो भाई अब एक एग्जांपल से हम समझ लेते हैं जो पीछे हमने इतनी सारी रामायण लिखी है ना। देखो जरा, जैसे मेरे पास ये है ओजोन का मॉलिक्यूल, क्या है बेटा? ओजोन का मॉलिक्यूल। अगर आपको रेजोनेंस का फिनोमेना नहीं पता तो आप क्या बोलोगे? मैं आपसे पूछूँगा बेटा इसकी बॉन्ड लेंथ एक्स है, इसकी बॉन्ड लेंथ वाई है, तो बताओ बॉन्ड लेंथ क्या होगी? बॉन्ड लेंथ की कंपैरिजन कराओ। और बॉन्ड लेंथ आपको पता है ट्रिपल बॉन्ड की ज्यादा होती है, फिर डबल बॉन्ड की और फिर सिंगल बॉन्ड की। सॉरी उल्टा बोल दिया, ये बॉन्ड एनर्जी होती है, इसका उल्टा बॉन्ड लेंथ होता है ना। बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर ये होता है, ट्रिपल की कम होती है ना, फिर डबल आता है और फिर सिंगल आता है। ये बॉन्ड एनर्जी का ऑर्डर है, उसका उल्टा कर देना, बॉन्ड लेंथ का आ जाएगा। तो बॉन्ड लेंथ बेटा सिंगल बॉन्ड की ज्यादा होती है, ट्रिपल बॉन्ड की कम होती है, है ना। अब मुझे एक बात बताओ, आराम से बताओ देख के, इसकी एक्स, ठीक, इसकी वाई, ठीक है, इसकी एक्स, इसकी वाई, कौन सी बॉन्ड लेंथ बड़ी? बेटा एक्स छोटी और वाई बड़ी। क्या बॉन्ड लेंथ बोल रहा हूँ मैं, है ना, क्या बोल रहा हूँ? Bond length. तो बेटा बॉन्ड लेंथ जो होती है वो वाई लंबे होंगे बॉन्ड, मतलब ये वाली बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगी और ये वाली बॉन्ड लेंथ कम होगी। ऐसा आपको इस स्ट्रक्चर को देख के पता चल रहा है, ऐसा आपको ये स्ट्रक्चर देखकर पता चल रहा है, जबकि एक्सपेरिमेंटली ऐसा नहीं होता है। सही आंसर इसका होता है x is equal to Y, ये होता है बॉन्ड लेंथ बी एल, और ये क्या है? एक्सपेरिमेंटली। तो ये कहानी है। यहां आप ये बॉक्स बना के लिख लो, क्या एक्सपेरिमेंटली ऐसा देखा गया कि एक्स और वाई बॉन्ड लेंथ सेम है, तो अब यही चीज तो एक्सप्लेन करनी है, इसी के लिए ही तो हम रेजोनेंस पढ़ रहे हैं। रेजोनेंस से आप एक्सप्लेन कर सकते हो, yes x is equal to Y होना चाहिए। अब कैसे, ध्यान से देखना। ओजोन का मॉलिक्यूल मैं यहां फिर से लिख रहा हूं, O double bond O single O, यहां माइनस यहां प्लस। अब मुझे इसका एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाना है। अब एक से ज्यादा स्ट्रक्चर की जरूरत है, नीड है उसकी, क्योंकि हमें एक्सप्लेन करना है, इससे तो हो नहीं रहा था, है ना। तो एक से ज्यादा स्ट्रक्चर को हमें एक्सप्लेन करना है। कैसे एक्सप्लेन करते देखो, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इसका बनाएँगे जिसको डबल हेडेड एरो से हम डिनोट करते हैं, ऐसा एरो लिख देते हैं, ठीक। रेजोनेंस में पाई बॉन्ड को मूव कराओ, पाई इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं, सिग्मा मूव नहीं करता, एटम मूव नहीं करता, ध्यान रखना, एटम को नहीं छेड़ना, सिर्फ तुम्हें पाई इलेक्ट्रॉन को हटाना है, मतलब पाई इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग करानी एक तरीके से समझ लो। देखो जरा, इस बॉन्ड में एक सिग्मा है, एक पाई है, इधर क्या है बेटा, एक सिग्मा है, ठीक। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इस पाई बॉन्ड को उठा के इधर रख रहा हूँ, ठीक है, इस पाई बॉन्ड को लाकर इधर रख रहा हूँ। तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर अब आपको कैसा दिखेगा देखना।
ओ, ये सिंगल, ये ओ, यहाँ डबल, इधर ओ आएगा। अब चार्ज बताओ क्या होगा। देखो ऑक्सीजन दो बॉन्ड बनाता है, इस वाले ने, इस वाले ऑक्सीजन ने ये बॉन्ड तोड़ा और ये इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो गए, मतलब बॉन्ड यहाँ बन गया। तो ये ऑक्सीजन बेटा न्यूट्रल हो गया, दो बॉन्ड बना लिए उसने, लेकिन इसका एक बॉन्ड कम हो गया तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव आ जाएगा इस पर, और इस वाले का कुछ नहीं बिगड़ा। क्यों? ये बॉन्ड यहाँ बना था, अब इधर बन गया, तो बीच वाले ऑक्सीजन का तो कुछ नहीं बिगड़ा ना। क्या बिगड़ा? कुछ नहीं बिगड़ा। बॉन्ड तो उसका यहाँ से भी था, वही बॉन्ड वहाँ चले गए तो उधर है, है ना, तो बॉन्ड उसका कहीं नहीं गया, ये समझ लो, बस यहाँ से शिफ्ट हो गया, इधर आ गया, बस। तो बीच में तो प्लस रहेगा ही रहेगा, बस नेगेटिव कहाँ से कहाँ जाएगा, इधर नेगेटिव था, अगले स्ट्रक्चर में नेगेटिव इधर शिफ्ट हो गया, ऐसा, ठीक है। इस तरीके से हम दिखाते हैं नेगेटिव को, अगर आपको दिखाना है तो इस तरीके से दिखाते हैं, पॉजिटिव ये हो गया, समझ रहे हो बात को, क्लियर है एकदम, ठीक है। तो ये दोनों आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं। तो मैं क्या लिखूँगा, देखो ये वन लिख रहा हूँ, ये टू लिख रहा हूँ, मैं लिखूँगा one and two are, one and two are resonating structures R S, जो कि हाइपोथेटिकल है, सही है ना। हाँ, अब मैं इन दोनों से मिला के एक हाइब्रिड बनाऊँगा, इन दोनों के बीच का स्ट्रक्चर बनाऊँगा जिससे आप एक्सप्लेन कर पाओगे यस बॉन्ड लेंथ बराबर है। कैसे, ध्यान से देखना मैं क्या कर रहा हूँ। देखो तीन ऑक्सीजन है, एक दो तीन, ठीक है। सिग्मा बॉन्ड को नहीं छेड़ना, सिग्मा वैसे ही रहेंगे, सिग्मा इधर रहा, सिग्मा इधर रहा, ठीक है। इन दोनों का मिक्स स्ट्रक्चर बना रहा हूँ, मतलब इन दोनों का हाइब्रिड बना रहा हूँ, ठीक है। तो सिग्मा बॉन्ड मूव नहीं कराना। क्या डिफरेंस आ रहा है, ये पाई बॉन्ड यहाँ से इधर शिफ्ट हो गया, मतलब यहाँ पर, कहाँ पर, यहाँ पर पार्शियल डबल बॉन्ड आ रहा है, मतलब सिंगल और डबल के बीच है ना। क्यों? आपसे अगर मैं पूछूँ बेटा बताना यहाँ ओ और ओ के बीच में क्या है, आप बोलोगे सर डबल है। यहाँ क्या है, आप बोलोगे सर सिंगल है। तो सर बोलेंगे सिंगल और डबल के बीच का मामला है, ठीक है, सिंगल और डबल के बीच का। क्यों? इनको देखो सिंगल, इनको देखो डबल, मतलब सिंगल डबल के बीच का पार्शियल डबल बोलते हैं उसको। क्या बोलते हैं? पार्शियल डबल, सिंगल और डबल के बीच का। इधर पूछूँगा इधर क्या है, सिंगल, इधर क्या है, डबल, तो इसका पार्शियल डबल बना दो, सिंगल और डबल के बीच का। अब ध्यान से सुनना, नेगेटिव चार्ज कितने हैं पूरे मॉलिक्यूल में, नेगेटिव चार्ज कितने हैं? एक ही नेगेटिव है। पहले वो यहाँ था और अगले स्ट्रक्चर में यहाँ आ गया। इसका मतलब ये नहीं कि दो नेगेटिव और दो पॉजिटिव हैं, एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है, वही एक नेगेटिव दो ऑक्सीजन में जा रहा है। ध्यान से सुनना, ये जो नेगेटिव है ये दो ऑक्सीजन में जा रहा है, एक तो यहाँ नेगेटिव आ रहा है और इसका जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाओगे तो ये नेगेटिव यहाँ आ गया है। मतलब इसका साफ है क्या कि जो नेगेटिव चार्ज है वो एक ही है और वो दोनों ऑक्सीजन में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, तो पर ऑक्सीजन कितना आएगा, माइनस हाफ और माइनस हाफ आएगा। एक नेगेटिव दो ऑक्सीजन में, तो हर एक ऑक्सीजन पे कितना आएगा, माइनस हाफ माइनस हाफ ही तो आएगा, सिंपल मैथ्स है, है ना। और पॉजिटिव कहाँ था, इधर पॉजिटिव था और वही पॉजिटिव इधर है। अब ऐसा नहीं कि ये दो पॉजिटिव है, एक ही पॉजिटिव है और वो यहीं पर फिक्स है, मतलब पॉजिटिव आपको यहीं फिक्स करना है ऐसा।
तो ये बन गया आपका हाइब्रिड। समझ गए कहानी, हाइब्रिड कैसे बनाना है? सिंगल बॉन्ड पूरे बना दो और जो पाई बॉन्ड का मूवमेंट हो रहा है उसको पार्शियल डबल से दिखा दो बस। और जो भी चार्ज है देख लो कितना डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, एक नेगेटिव चार्ज दो ऑक्सीजन में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है तो माइनस हाफ माइनस हाफ, बीच वाले का कुछ नहीं बिगड़ा तो प्लस रहेगा। ठीक, अब ध्यान से सुनना। अगर अब मैं आपसे पूछूँ ये बॉन्ड लेंथ एक्स है, ये बॉन्ड लेंथ वाई है, देखो पहले मैंने ऐसे बोला था, अब मैं इससे बोल रहा हूँ क्योंकि ये रियल स्ट्रक्चर है, ये है हाइब्रिड, है ना, ये दोनों आर एस हैं और ये क्या है, इसके बारे में लिख दूँ तो ये क्या है, ये है रेजोनेंस हाइब्रिड। हाइब्रिड से ही आप एक्चुअल स्ट्रक्चर से ही आंसर बता पाओगे। अब आप बताओ जरा क्या है, बताओ इसकी बॉन्ड लेंथ और इसकी बॉन्ड लेंथ, बेटा दोनों ही पार्शियल डबल है, मतलब बॉन्ड लेंथ, बॉन्ड लेंथ। अब तुम बता सकते हो क्या x is equal to Y बेटा, अब सही है ना, अब तो तुम बता सकते हो ना bond length x is equal to Y. देखो क्यों पार्शियल डबल है दोनों जगह, समझ रहे हो बात को? ठीक है, मैं एक एग्जांपल और करवा देता हूँ आपको, फिर अपन आगे बढ़ेंगे, आप लोग मुझे बताएँगे, है ना। ये तो हो गया बेटा ओजोन का, है ना। एक CO3 वाले से और कर लेते हैं। CO3 इसको यहाँ कर लेता हूँ, साइड में कर दो। चलो बताओ जरा, CO3 to negative, आपको इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाने हैं और मुझे हाइब्रिड भी बना के बताना, ठीक, सीख लो अच्छे से। CO3 to negative बेटा ऐसा है, देखना, C double bond O, O negative, O negative. बनाओ जरा इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैसे बनाओगे, कैसे बनाते हो? रेजोनेंस में सिग्मा बॉन्ड मूव नहीं कराना, एटम मूव नहीं कराना, पाई इलेक्ट्रॉन मूव कराने हैं। क्या कराने बेटा? पाई इलेक्ट्रॉन मूव कराने हैं। तो इसका एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर मैं इधर बना रहा हूँ, ध्यान से देखना कैसे। अगर मैं, अगर मैं इस पाई को यहाँ लगा दूँ, ये नेगेटिव यहाँ लगा दूँ, देखना ये पाई यहाँ लगा दिया, नेगेटिव यहाँ लगा दिया, तो ऐसा दिखेगा O negative C O negative double bond O. एक अरेंजमेंट ऐसा हो सकता है। और इस पाई को यहाँ ले आऊँ और ये नेगेटिव यहाँ लगा दूँ, तो एक अरेंजमेंट ऐसा हो सकता है। देखो ये पाई मैंने कहाँ लगा दिया, इधर, और ये नेगेटिव यहाँ, तो अब इधर नेगेटिव नहीं आएगा, इधर डबल आ जाएगा। क्यों? पाई आ गया ना इधर। देखो ये पाई मैंने यहाँ शिफ्ट कर दी, ये पाई यहाँ शिफ्ट कर दिया है ना, देखना ओ नेगेटिव और ओ नेगेटिव, ऐसा बस हो गया काम। मतलब दो नेगेटिव थे इन दोनों पे, देखो इन दोनों पे दो नेगेटिव हो गए, ठीक है, अब इन दोनों पे हो गए और इन दोनों पे हो गए, तीन चॉइसेस हैं आपकी, है ना।
समझ रहे हो बात को? दो नेगेटिव चार्ज बेटा कहां जा रहे हैं? दो नेगेटिव चार्ज यहां जा रहे हैं, फिर यहां जा रहे हैं, फिर यहां जा रहे हैं, मतलब इन दोनों पे, फिर इन दोनों पे, फिर इन दोनों पे, यही अरेंजमेंट है। अब इसका हाइब्रिड बनाओ, तो पहले तो मैं ये लिखूंगा क्या, ये मैं बोल रहा हूं वन, ये टू और ये थ्री। क्या बोलूंगा? One two and three are resonating structures. ये क्या है बेटा? रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। और अगर मैं आपसे बोलूं बेटा हाइब्रिड बना देना जरा इसका, आर एच, किसका? इन तीनों से मिला के बनाना है, ठीक है। तो ध्यान से देखना जरा, जब मैं आर एच बनाऊंगा तो सी लिखा है मेरे पास, तीन सिग्मा बॉन्ड वैसे के वैसे ही लिखे रहने दो, एटम मूव नहीं कराना, सिर्फ पाई इलेक्ट्रॉन मूव कराने। बताओ जरा पाई कहां कहां आ रहा है? इन दोनों के बीच में पाई आ रहा है, इन दोनों के बीच में पाई आ रहा है, इन दोनों के बीच में, देखो इन दोनों के बीच में यहां पर, इन दोनों के बीच में यहां पर आ रहा है और इन दोनों के बीच में यहां पर आ रहा है। मतलब बेटा पार्शियल डबल होगा, कहां होगा? इधर, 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 देखो पार्शियल डबल हो गया। अब बताओ जरा कितने नेगेटिव चार्ज हैं बेटा, बोलना कितने नेगेटिव चार्ज हैं? दो नेगेटिव चार्ज कितने ऑक्सीजन में डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं? तीन में। देखो दो नेगेटिव चार्ज तीन ऑक्सीजन में डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं, किसमें? एक, दो और तीन। देखो हर एक ऑक्सीजन पे चार्ज आ रहा है, तो दो नेगेटिव चार्ज तीन ऑक्सीजन में डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं, तो पर ऑक्सीजन कितना आएगा? माइनस टू बाई थ्री, है ना। तो मैं ऐसे लिख रहा हूं, हर एक ऑक्सीजन पर minus two by three, minus two by three और माइनस टू बाई थ्री ये आएगा। कार्बन तो बचपन से ही न्यूट्रल था, हर एक स्ट्रक्चर में ही न्यूट्रल है, तो आर एच में भी न्यूट्रल रहेगा, है ना। अब मैं आपसे पूछूंगा कि बेटा बताना इसकी बॉन्ड लेंथ एक्स है, इसकी वाई है, इसकी जेड है, क्या होगा? X is equal to Y is equal to Z, ये क्या होगी? बॉन्ड लेंथ, क्योंकि पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर है तो तीनों में सेम होगी बॉन्ड लेंथ। ऐसी कहानी है। तो ये क्या है? रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है और ये हाइब्रिड है। समझ गए ना रेजोनेंस का मतलब क्या है? पाई इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट कराना है बस, ठीक है। आगे बढ़े, चलो भाई, condition for compound to show resonance. Resonance कोई कंपाउंड शो करेगा ये आपको कैसे पता चलेगा? उसके लिए कुछ कंडीशन ध्यान रखनी पड़ेंगी। दो कंडीशन आपको ध्यान रखनी, जिसमें से यही आप यही चेक करके आंसर बता सकते हो, है ना। बाकी ये भी होता है, लेकिन ये भी चेक, कॉन्जुगेशन चेक करके आप आंसर बता सकते हो। वैसे तो दोनों ही कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन में आपको कॉन्जुगेशन से आंसर आ जाएगा, ठीक। बाकी पढ़ लेते हैं इस वाली को क्या कह रहे हैं। ऑल पार्टिसिपेटिंग एटम्स, जितने भी एटम्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं रेजोनेंस में, must be lie in same plane, ठीक है, must be in same plane, same plane में प्रेजेंट होना चाहिए, अलग-अलग प्लेन में नहीं होने चाहिए। मतलब रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो है वो प्लेनर होते हैं, इतना ध्यान रखना। प्लेनर मतलब एक ही प्लेन में बनेंगे, कहीं और नहीं बना सकते आप, है ना।
दूसरी चीज है बेटा कॉन्जुगेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत भयंकर इंपॉर्टेंट है, इतनी इंपॉर्टेंट है कि क्या बताएँ कितनी इंपॉर्टेंट है ना, ये बहुत ही जबरदस्त इंपॉर्टेंट है कॉन्जुगेशन। इसी से आप चेक करते हो प्लेनरिटी वगैरह, और या कॉन्जुगेशन से चेक करके ही आप आंसर दे देते हो कि हाँ रेजोनेंस होगा इसमें। देखना, समझना बात को। कुछ मैंने सिस्टम बना रखे हैं, मैं यहाँ पर कुछ आपके लिए लगा रहा हूँ। क्या क्या देखो, एक एटम है जेड जिसके ऊपर है बेटा लोन पेयर, क्या है? लोन पेयर। तो lone pair single double, conjugation कैसे पढ़ते हैं वो पढ़ना सीख लो, जैसे मैं बोल रहा हूँ वैसे ही बोलना। क्या? लोन पेयर सिंगल डबल, क्या बोलूँगा? Lone pair single double, lone pair single double, ठीक है। या मान लो कभी आपके पास नेगेटिव चार्ज आ जाए, इसके पास कार्बेनाइन वगैरह आ जाए, तो नेगेटिव सिंगल डबल, नेगेटिव का मतलब ही होता है कि इसके पास एक लोन पेयर होगा, तो ये इसी जैसा ही हो गया है ना। कार्बेनाइन वगैरह आ जाएगा तो उसका लोन पेयर यानी नेगेटिव चार्ज होगा, तो नेगेटिव सिंगल डबल या लोन पेयर सिंगल डबल भी बोल सकते हो इसको। अगला देखना, मान लो कार्बोकेटाइन आ गया, कार्बन पे प्लस, पॉजिटिव सिंगल डबल, ऐसे पढ़ते हैं, कैसे? पॉजिटिव सिंगल डबल, ठीक। जेड अगर मान लो रेडिकल आ गया, ठीक, फ्री रेडिकल हो गया, कार्बन फ्री रेडिकल, तो रेडिकल सिंगल डबल कैसे पढ़ना है? रेडिकल सिंगल डबल, इस तरीके से पढ़ना है। अगला देखो, डबल सिंगल डबल अल्टरनेट, ठीक है, अल्टरनेट डबल बॉन्ड क्या होता है? रेजोनेंस होता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे कॉन्जुगेशन होते हैं, धीमे धीमे आप आगे बढ़ोगे, हायर क्लासेस में सीख जाओगे, ट्वेल्थ में और सीखोगे, है ना। अभी आप इतने ध्यान रखना, है ना। एक इंपॉर्टेंट है, ये वाला जरूर ध्यान रखना आपको। क्या है? एक एटम बेटा ऐसा है जिसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है, क्या है? खाली ऑर्बिटल है, और दूसरा ऐसा है जिसके पास लोन पेयर है। तो बेटा ये लोन पेयर अपना, ये लोन पेयर अपना किसको दे सकता है? इस वैकेंट ऑर्बिटल को दे सकता है, ठीक है। तो ये लोन पेयर किसको दे सकता है? वैकेंट ऑर्बिटल को, तो ये भी रेजोनेंस होता है, ठीक है। इस टाइप की रेजोनेंस का नाम होता है बैक बॉन्डिंग, ठीक है। क्या नाम है इसका? बैक बॉन्डिंग, मतलब ये भी एक रेजोनेंस का टाइप ही है, ठीक। तो अब वैकेंट ऑर्बिटल आपको कहां मिलेगा? जैसे कार्बोकेटाइन वगैरह, इनमें वैकेंट ऑर्बिटल होता है, बोरॉन हो गया, इनमें वैकेंट ऑर्बिटल होता है, कुछ डी ब्लॉक के एलिमेंट्स हो गए उनमें वैकेंट ऑर्बिटल होता है ना, मतलब कुछ पी ब्लॉक के भी हो गए उनमें भी वैकेंट ऑर्बिटल होता है। तो आपको यूजुअली वैकेंट ऑर्बिटल का अभी इलेवेंथ क्लास में कार्बोकेटाइन और बोरोन मिलेगा, ये ध्यान रखना। कार्बोकेटाइन और बोरोन के पास वैकेंट ऑर्बिटल होता है। अभी अपन इसका एग्जाम्पल भी देखेंगे, है ना। पहले कॉन्जुगेशन देख लो कैसे होते हैं। लोन पेयर, चलो पढ़ना सीख लो। Lone pair single double, simple, negative single double, positive single double, radical single double, alternate double, vacant orbital lone pair adjacent पर, ठीक है। तो ये होता है आपका कॉन्जुगेशन। अब ध्यान से देखना, मैं एक एक कॉन्जुगेशन बहुत, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ध्यान से इधर, ये जो कॉन्जुगेशन है ना ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इन सबको एक एक करके बाया एग्जाम्पल आपको समझा रहा हूं, एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे अपन, बिल्कुल पक्का करके जाएँगे यहां से, है ना। चलें आगे, चलो भाई पहला वाला देख लेते हैं। पहला मैंने क्या बनाया, lone pair single double, with example समझेंगे, है ना। देखना जरा, यहां क्या है बेटा, लोन पेयर। कैसे पढ़ोगे, लोन पेयर सिंगल डबल। कैसे बनाना है वो देखो। आपको क्या करना है, जब कभी भी लोन पेयर सिंगल डबल आएगा, इसके लिए क्या रूल याद रखना है, रूल ये है, lone pair is converted to bond pair and simultaneously bond pair is converted to lone pair. ये आपको ध्यान रखना है। अगर ये पता है आपको तो आपका काम हो गया, समझना बात को बेटा। Lone pair is converted to bond pair and bond pair is converted to lone pair simultaneously, एक ही साथ होगा ऐसा, ठीक है, ध्यान से देखना, समझना जरा बात को। Lone pair is converted to bond pair, मतलब ये लोन पेयर यहां आ जाएगा, बॉन्ड बनाएगा, और यहां से ये बॉन्ड पेयर कन्वर्ट होगा किसमें, लोन पेयर में, और इसको हम बनाते हैं डबल हेडेड एरो से, तो ऐसा दिखेगा एक्स, इसके ऊपर क्या आएगा बेटा, नेगेटिव, क्यों, इलेक्ट्रॉन इसके पास आ रहे हैं। वाई सिंगल बॉन्ड बना लेगा इधर, क्योंकि ये बॉन्ड इधर चले गए, डबल बॉन्ड बना लेगा किससे, जेड के साथ, ऐसा दिखेगा आपको, समझ रहे हो। मतलब लोन पेयर को बॉन्ड पेयर बनाना है, बॉन्ड पेयर को लोन पेयर बनाना है। अगला देखना जरा ध्यान से, मतलब मैं इसका एक एग्जांपल ले रहा हूं, बना के बताना कैसे। C H two double bond, ठीक है, C H single bond, N H two. अब एक बात और सुन लो यहां पर, जब ये लोन पेयर अपना देगा तो इस पर प्लस आ जाएगा, ये भी ध्यान रखना है ना। लोन पेयर देगा तो प्लस आ जाएगा, और ये इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो माइनस आ जाएगा, ठीक है। और वाई के थ्रू जा रहा है मामला, मतलब इलेक्ट्रॉन का फ्लो ऐसा हो रहा है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो ऐसा हो चुका है, ठीक है। अब समझना जरा, बताओ नाइट्रोजन के पास क्या है, लोन पेयर। क्या करोगे, lone pair is converted to bond pair and bond pair is converted to lone pair simultaneously. देखो तो lone pair is converted to bond pair and bond pair is converted to lone pair. ऐसा सोचना है आपको, है ना, ऐसा सोचोगे आप। देखो कैसा दिखेगा, C H two negative single C H, क्यों, ये दोनों इलेक्ट्रॉन, ये दोनों इलेक्ट्रॉन इसके पास आ गए तो नेगेटिव आ गया, मतलब एक तरीके से दोनों इलेक्ट्रॉन आ गए, लोन पेयर आ गया, है ना। सिंगल सी एच यहां डबल बन गया इस जगह, नाइट्रोजन दो एच और नाइट्रोजन ने अपना लोन पेयर दे दिया तो प्लस बना लिया। नाइट्रोजन यूजुअली तीन बॉन्ड बनाता है, अगर वो चार बनाएगा तो उस पर प्लस आएगा, ठीक है, इस तरीके से। तो लोन पेयर को बॉन्ड पेयर में और बॉन्ड पेयर को लोन पेयर में कन्वर्ट कर दोगे, ऐसा दिखेगा। बिल्कुल एग्जाम्पल के साथ लेते जाएंगे अपन, ठीक है। चलो आगे बढ़े, अब हम चलते हैं बेटा इसका सेकंड, ठीक है। सेकंड क्या था, नेगेटिव चार्ज वाला, ठीक है, ध्यान से देखना।
दोबारा बना लेंगे इसको, विद एग्जांपल समझाऊँगा आपको, है ना, तभी आपको अच्छा लगेगा। सेकंड नंबर पे देखना, एक्स सिंगल वाई नहीं, X double Y single Z, इसके पास नेगेटिव चार्ज, मतलब लोन पेयर ही है एक तरीके से, है ना। इसमें भी बेटा वही कहानी जो आपने लोन पेयर में करी थी ना, न्यूट्रल एटम है उसके पास लोन पेयर है और कार्बेनाइन के पास लोन पेयर है, तो लोन पेयर होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, सेम ही है। Lone pair is converted to बेटा क्या, bond pair, and bond pair is converted to क्या, लोन पेयर। तो लोन पेयर बेटा बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट होगा और बॉन्ड पेयर लोन पेयर में कन्वर्ट होगा। तो कैसा दिखेगा देखो, lone pair is converted to bond pair, मतलब lone pair is converted to bond pair और bond pair is converted to lone pair. देखना एक्स के ऊपर बेटा नेगेटिव आ जाएगा, सिंगल वाई, और ये डबल हो जाएगा जेड, ऐसा। मतलब ये लोन पेयर जब कन्वर्ट होगा बॉन्ड पेयर में तो ये चार्ज खत्म हो जाएगा, ये नेगेटिव यहां से इधर ट्रांसफर हो जाएगा। ठीक, एग्जाम्पल से समझना, एग्जाम्पल से समझोगे, ध्यान से देखना। C H two double bond C H single bond C H two negative, मतलब इसके पास एक लोन पेयर है। ठीक, क्या करना है बेटा, lone pair is converted to bond pair और bond pair is converted to lone pair, तो ये नेगेटिव यहां आ जाएगा। तो कैसा दिखेगा ऐसा, C H two negative single C H double C H two, ऐसा दिखेगा, समझ रहे हो। तो ये लोन पेयर बेटा बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट हुआ और ये बॉन्ड पेयर लोन पेयर में, तो नेगेटिव चार्ज इधर आ जाएगा क्योंकि इसके तीन बॉन्ड बने और नेगेटिव चार्ज आ रहा है, मतलब लोन पेयर आ रहा है इसके पास। इसके तो चार बॉन्ड बन जाएंगे ना, तो चार्ज थोड़ी आएगा कोई। आप लिटरली सोच, लॉजिकली भी सोच लो, क्या लोन पेयर को मैंने यहां ले आया तो ऐसा दिखेगा। अब कार्बन ने बेटा चार बॉन्ड बना लिए, और अगर चार बॉन्ड बना लिए, चार बॉन्ड बना लिए मतलब कोई चार्ज थोड़ी आएगा इस पे, है ना। तो ऐसा होता है, समझ रहे हो बात को, बनाते जाओ इस तरीके से, सीखते जाओ, है ना। अगला देखो, तो ये दो हो गए, तीसरा है पॉजिटिव वाला, थर्ड टाइप का कॉन्जुगेशन देखना, दो हो गए, थर्ड टाइप का कॉन्जुगेशन कैसा लिखा मैंने, X double Y single Z plus, ठीक है। अब इसका कॉन्जुगेशन कैसा होता है, बहुत आसान है। क्या, बहुत आसान। Bond pair is converted to bond pair, बस जब कभी भी ऐसा आए bond pair is converted to bond pair, मतलब इस बॉन्ड पेयर को उठा के यहां रख दो, तो जब तुम इसको उठा के यहां रखोगे तो इसके तो इलेक्ट्रॉन जा रहे होंगे ना उस तरफ, मतलब पॉजिटिव चार्ज यहां शिफ्ट हो जाएगा, तो एक्स के ऊपर plus single Y double Z, ऐसा दिखेगा। अब ध्यान से देखना मैंने क्या किया, ध्यान से समझना, C H two double bond C H सिंगल बॉन्ड क्या आएगा बेटा? सी एच टू प्लस। अब सुनना जरा, ध्यान से सुनना, इसके पास कोई इलेक्ट्रॉन तो है नहीं, क्यों? इस कार्बन ने छह इलेक्ट्रॉन रख रखे हैं, कैसे? चार इलेक्ट्रॉन तो हाइड्रोजन से, पर हाइड्रोजन एक एक बॉन्ड है, मतलब दो दो इलेक्ट्रॉन है, चार इलेक्ट्रॉन यहां से, और ये बॉन्ड के दो इलेक्ट्रॉन, छह इलेक्ट्रॉन। लुईस के अकॉर्डिंग आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, मतलब इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है, इसलिए ये इलेक्ट्रॉन ऐसे शिफ्ट हो रहे हैं। कैसे? Bond pair is converted to bond pair, तो यहां बॉन्ड बना लेगा, तो कैसा दिखेगा? C H two plus single C H double bond C H two, ऐसा दिखेगा। ठीक है, समझ रहे हो बात को? बस देखते जाओ कैसे कैसे कॉन्जुगेशन करना है। कितने सिखा दिए मैंने? तीन। चौथा देखो रेडिकल वाला, चौथा वाला बेटा रेडिकल वाला देखेंगे। Fourth number X double Y single Z, यहां क्या है बेटा? रेडिकल। अब ध्यान से सुनना, यहां पर किस तरीके से हम शिफ्टिंग कराते हैं, बहुत सिंपल है, वैसे ही जैसे कार्बोकेटाइन में करते थे वैसे bond pair is converted to bond pair. तो इस बॉन्ड को मैं यहां लाऊंगा, लेकिन इस बॉन्ड को जब यहां लाओगे तो इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वो देखो। इसका रिप्रेजेंटेशन ये है कि ये बॉन्ड ऐसे टूटा है, क्यों? रेडिकल है ना, रेडिकल तो होमोलिटिक बॉन्ड ब्रेकिंग होती, बताया था मैंने आपको। बीच से बॉन्ड तोड़ देना, दोनों तरफ क्या लगा देना? रेडिकल रेडिकल। देखो यहां रेडिकल यहां रेडिकल आएगा, ये इससे जुड़ जाएगा, और ये रेडिकल इस पे बना हुआ है, ठीक है, समझे? तो देखो ऐसा दिखेगा, X radical single Y double Z, देखो जरा इसी तरीके से दिखेगा भाई। बॉन्ड बीच से तोड़ोगे ना, बॉन्ड बीच से तोड़ोगे, यहां रेडिकल आएगा, यहां रेडिकल आएगा, ये रेडिकल इससे जुड़ जाएगा, बॉन्ड बना लेगा। किसके बीच में? वाई और जेड के बीच में बॉन्ड बनेगा, और एक्स पर एक रेडिकल रह जाएगा। एग्जाम्पल देखो, ध्यान से देखते जाना। C H two double bond C H single bond C H two radical. देखना जरा, एकदम मजा आ रहा है कि नहीं? देखते जाओ भाई, मैं सिखा दूंगा सारी चीजें, क्योंकि होता क्या है ना, किस तरीके से आरएस बनाना है नहीं सिखाया जाता भाई, लोग नहीं सिखाते हैं। लोग क्या करते हैं, बस तुरंत रेजोनेंस ऐसा होता है, इंडक्टिव में ये होता है, हाइपर कॉन्जुगेशन में ये होता है, सीधा खत्म जीओसी, चलो हाइड्रोकार्बन में। ऐसा नहीं करना। अगर आप सच में पढ़ रहे हो ना तो तमीज से पढ़ो, मेरा तो ये मानना है। सीखो सारी चीजें, यही तो होता है फिर आपके साथ। आप पढ़ते रहते हो कहीं भी इधर उधर की जगह से, और फिर आपसे सवाल नहीं बनते, फिर परेशान हो जाते हो, क्योंकि वो लोग नहीं कराते हैं भाई, इतना किसी में वो नहीं है कि भाई करा पाए ये सारी चीजें। ठीक है, ध्यान से देखना जरा। आप क्या करोगे, बॉन्ड ब्रेक करना है ऐसे, कैसे? फ्री रेडिकली। एक रेडिकल यहां बनेगा, एक रेडिकल यहां बनेगा, ठीक है, तो ये रेडिकल इससे जुड़ जाएगा और एक नया रेडिकल यहां बन जाएगा।
तो जो मैं आपसे कह रहा हूं ना उस बात का ध्यान रखना, ये सारी चीजें आप अच्छे से सीख लो, क्योंकि एक्चुअली क्या है ना, यूट्यूब सीरीज में बहुत कम लोग हैं ये सिखाते हैं। ऐसा नहीं कि उनको आता नहीं है भाई, बहुत बड़े-बड़े लोग हैं यार पढ़ाने वाले, दुनिया में बहुत अच्छे-अच्छे लोग भी पढ़ाते हैं, लेकिन वो क्या करते हैं, वो अपने वो ये सारी चीज़ें पेड में पढ़ाने लगते हैं कि नहीं हम तुमको यूट्यूब में इसलिए पढ़ा रहे हैं कि तुम हमारा जो है सब्सक्रिप्शन ले लो, तब हम वहाँ तुमको पढ़ाएंगे। ऐसा थोड़ी होता है यार। ऐसा नहीं कि वो टीचर कैपेबल नहीं है पढ़ाने के। जो टीचर यूट्यूब में आके हंसी मजाक करके निकल रहा है वो दूसरी जगह पे जहाँ पेड कोर्स है वहाँ अच्छा पढ़ाता है <laughs> वहाँ बढ़िया पढ़ाता है वो, लेकिन वो आपको पेड कोर्स में ही मिल पाएगा जिसके आपको बहुत लाखों रुपए देने पड़ते हैं। ठीक है, तो कैसे ब्रेक करना है समझ लो, अब मैं पढ़ा रहा हूं तो ध्यान से समझ लो। ये बॉन्ड ब्रेक करेंगे, यहां रेडिकल, यहां रेडिकल, ये दोनों रेडिकल आपस में जुड़ जाएंगे, एक रेडिकल नया क्रिएट हो जाएगा। ठीक, ये फ्री रेडिकल में बॉन्ड ब्रेकिंग, ध्यान रखना होमोलिटिक करानी है। ठीक, चलो आगे बढ़े। अच्छा, इसका एक पार्ट और बचा था, कहां गया? अल्टरनेट डबल वाला भी तो बचा और एक एम आई स्टार भी बचा बेटा। हाँ, अल्टरनेट डबल वाला ये बच गया है ना, ध्यान से देखना कहां तक पहुंच गया मामला अपना। हम्म, यहां तक पहुंच गया। देखना जरा ध्यान से, मैं आपको ये इसलिए सिखा रहा हूं ना भाई, चाहता तो मैं भी रेजोनेंस इफेक्ट और मेसोमेरिक इफेक्ट शुरू करके खत्म कर देता अब तक, मतलब एक लेक्चर में ही। मैं आपको रेजोनेंस में इतना समय इसलिए दे रहा हूं कि आप बेसिक चीजें समझ लो, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर किस तरीके से बनाते हैं, इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग कैसे होती है, ये जब पता होगा ना तब आप रेजोनेंस इफेक्ट में जाओगे तो मजा आएगा। अब हम डायरेक्ट सीधे लिख देते प्लस एम माइनस एम, ऐसा ऐसा होता है, आपको मजा आ जाता है, अरे अच्छा ठीक है, हाँ ऐसा होता होगा, लेकिन फील नहीं आ पाती आपको। ठीक, तो अगले नंबर पर, इसलिए मैं आपको ये सब पढ़ा रहा हूं कि रेजोनेंस कैसे बनाते हैं। चार नंबर हो गए ना, पांचवा नंबर का देखना, नंबर फाइव देखेंगे, अल्टरनेट डबल बॉन्ड है, X double bond Y single Z double bond W. ठीक है, इसका मुझे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाना है। मैं ऐसा बोल देता हूं कि डब्ल्यू की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, मैं मतलब ऐसा मान लेता हूं, हो सकता है एक्स की ज्यादा हो। अगर डब्ल्यू की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो डब्ल्यू की तरफ इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग होगी। कैसे? Bond pair is converted to bond pair, ये तो होना ही है ना, कहीं भी हो, bond pair is converted to bond pair and bond pair is converted to lone pair, ऐसा तो होना ही है इसमें। ठीक, देखना ये बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट होगा और ये बॉन्ड पेयर लोन पेयर में कन्वर्ट होगा। कैसा होगा? X plus single Y double Z single W और यहां नेगेटिव। क्यों? एक्स से इलेक्ट्रॉन हट रहे हैं और डब्ल्यू पे इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं और ये बॉन्ड यहां शिफ्ट हो रहा है, तो वाई और जेड का तो कुछ नहीं बिगड़ रहा है ना। एक्स का बॉन्ड एक कम हो रहा है और डब्ल्यू का बॉन्ड एक कम हो रहा है, तो इधर से इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, इधर इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, ऐसा बनाएंगे। जैसे मैं आपको एग्जांपल से समझाऊंगा तो क्लियर समझ जाओगे। देखो C H two double bond C H, Single C H double bond O, ऐसा दिखेगा। अब ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है, वो अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचना चाहेगा, है ना, और अगर अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचना चाहेगा तो bond pair is converted to bond pair and bond pair is converted to बेटा लोन पेयर, ऐसा दिखेगा। बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर में, बॉन्ड पेयर लोन पेयर में। वाह सर, देखो कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। देखो C H two plus single C H double C H single O negative, ऐसा। बात समझ लो, ऐसा करना है, कैसा, ऐसा, ठीक। आप बोलोगे सर अगर ऐसा नहीं होता, मान लो ऐसा होता, भाई सोच सकते हो, क्यों नहीं सोच सकते भाई, दिमाग है आपके पास, सोचो। अगर मैं बोलता या आप बोलते कि सर ऐसा है, इसका बना के बताओ, कहीं भी मूव करा लो, कोई दिक्कत नहीं, क्यों, आइडेंटिकल है, सिमेट्रिकल है, तो सिमेट्रिकल है तो आप कहीं भी मूव करा लो भाई, आपकी इच्छा है, आप बॉन्ड पेयर को बॉन्ड पेयर में, बॉन्ड पेयर लोन पेयर ऐसे भी करा सकते हो, और, और ये बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर में और बॉन्ड पेयर लोन पेयर ऐसे भी करा सकते हो, ठीक। आप मूवमेंट तो यहां भी करा सकते थे, कैसे, ये बॉन्ड पेयर इधर और ये इधर, लेकिन वो बहुत ही अनस्टेबल होता। क्यों, जब तुम मूवमेंट ऐसा कराते तो ऑक्सीजन पे प्लस आता, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट पे माइनस चार्ज ज्यादा स्टेबल होता है कंपेरिजन टू पॉजिटिव चार्ज, है ना। ऐसे कराते तो प्लस आता, हमने उधर ही क्यों कराए, क्योंकि उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, वो चाहता है कि इलेक्ट्रॉन मेरे पास आए और उस पर नेगेटिव बने, समझ रहे हो बात को। तो ये कहानी है बेटा इसकी। तो मूवमेंट तो आप दोनों तरफ से करा सकते थे, लेकिन दूसरा वाला तो भयंकर अनस्टेबल हो जाता। इस वाले में आप करा लो, कैसे, चलो मैं ऐसे करा लेता हूं, बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर में, बॉन्ड पेयर लोन पेयर में, कैसा दिखेगा, C H two plus single C H double C H single C H negative, ऐसा, समझ रहे हो। बॉन्ड मूवमेंट करना सीख गए ना, मजा आ जाएगा आपको, फिर आनंद आता रहेगा रेजोनेंस में। तो अपन ने कॉन्जुगेशन कहां तक सीख लिए, ये हो गया। अब अपना स्पेशल केस बचा है ए सिंगल बी और बैक बॉन्डिंग वाला, है ना, मतलब यही बैक बॉन्डिंग वाला केस बचा है। तो अगला है अपना क्या, बैक बॉन्डिंग वाला केस। कौन से नंबर पे, फिफ्थ है सिक्स्थ है, ये फिफ्थ है, सिक्स्थ नंबर, या एम आई स्टार ही लिख लो उसको, है ना, इंपॉर्टेंट है ये। क्या बोला मैंने, ए सिंगल बी और यहां क्या हो, लोन पेयर हो, और यहां वैकेंट ऑर्बिटल, मतलब यहां सिंगल भी चल सकता है, ऐसा भी हुआ तब भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। मतलब ए और बी कनेक्टेड होने चाहिए, ध्यान से सुन लो, ए और बी बेटा पहले से कनेक्टेड होने चाहिए, उसके बाद की कहानी है ये। तो कनेक्टेड कैसे हो सकते हैं, सिंगल भी हो सकता है, डबल भी हो सकता है, ऐसा हो सकता है ना। तो मैं आपको सिंगल लेके ही समझा रहा हूं कि सिंगल है, ठीक। अब ध्यान से देखना क्या होता है बेटा, ये जो लोन पेयर है ना, ये, ये लोन पेयर अपना किसको देता है, इस वैकेंट ऑर्बिटल को देता है। तो ये लोन पेयर इस वैकेंट ऑर्बिटल को देने का मतलब ही है कि यहां पर बॉन्ड बनना, ठीक है। तो इसका मतलब ही है यहां पर बॉन्ड बनना। देखना कैसा दिखेगा, ए डबल बी, ऐसा इस तरीके से दिखेगा, है ना, ए डबल बी। ये वैकेंट ऑर्बिटल अब कैसा है वो डिपेंड करता है कार्बोकेटाइन है या बोरॉन वाला है, तो मैं दोनों केसेस आपको बता देता हूं, ठीक है। ए डबल बी आएगा, अब चार्ज उसके अकॉर्डिंग हम लगा लेंगे। जैसे मान लो मेरे पास ऐसा होता कार्बोकेटाइन और यहां सिंगल बॉन्ड ओ एच, तो ऑक्सीजन के पास क्या है बेटा, लोन पेयर, और ये कार्बोकेटाइन, कार्बोकेटाइन में वैकेंट ऑर्बिटल होगा। कैसे होगा, कार्बन के छह बॉन्ड, अ, तीन बॉन्ड है, तीन बॉन्ड मतलब छह इलेक्ट्रॉन है, होने चाहिए थे आठ इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन की कमी है, दो इलेक्ट्रॉन की कमी का मतलब क्या है, एक ऑर्बिटल खाली होगा उसका, है ना। तो ये लोन पेयर अपना किसको दे देगा, इस वैकेंट ऑर्बिटल को दे देगा, किसके, इसके। इसका मतलब ये क्या करेगा, बॉन्ड बना लेगा। कैसा, C H two double bond, देखना ओ एच और ऑक्सीजन पे क्या आएगा बेटा, प्लस। कार्बन ने चार बॉन्ड बना लिए, ये पॉजिटिव यहां शिफ्ट हो जाएगा, खत्म। अगर मान लो बोरॉन वाला वैकेंट ऑर्बिटल होता बी एच टू, बोरॉन के पास चार्ज नहीं होता है, क्यों, कार्बन के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं बेटा कितने, कार्बन वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार, तीन बॉन्ड बना रहा है तो प्लस आएगा, इसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन तीन ही होते हैं, मतलब तीन बॉन्ड बनाएगा तो न्यूट्रल रहेगा। तो ऐसा दिख रहा है देखना, बी एच टू और यहां मैंने लगा दिया ओ एच। तो बेटा ऑक्सीजन अपना इलेक्ट्रॉन पेयर इस बोरॉन के वैकेंट ऑर्बिटल को दे देगा। जब ये इसको देगा तो कैसा दिखेगा, बी एच टू और डबल बॉन्ड आ जाएगा क्या, ओ एच। अब ऑक्सीजन तीन बॉन्ड बनाता है तो प्लस और बोरॉन चार बॉन्ड बनाता है तो माइनस आएगा। क्यों, ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन ले ही रहा है ना एक तरीके से। देखो ये दोनों इलेक्ट्रॉन ये ले रहा है, बोरॉन ले रहा है, इसका मतलब ये है, लेने का मतलब क्या है कि शेयरिंग हो रही है एक तरीके से, है ना। मतलब ये दोनों इलेक्ट्रॉन बोरॉन के पास हम दिखाते ऐसा है, जबकि वो मतलब उसका ये होता है कि बॉन्ड बना लिया उसने, ठीक। अपन ऐसे दिखा रहे हैं, आप ऐसे बताओगे कि इसने इसे यहां पर बॉन्ड बना लिया, ठीक, इसने यहां पर क्या करा, बॉन्ड बना लिया, ठीक है। तो ये कहानी होती है। तो अगर कार्बोकेटाइन हुआ तो इस तरीके से, और बोरन हुआ तो इस तरीके से। और भी बहुत सारे जमाने भर के होते हैं, बारहवीं क्लास में आपको पढ़ाया जाएगा वो, ठीक है। तो क्या करना था इसमें, lone pair is converted to bond pair, यही हो रहा है। देखो लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट हो रहा है, lone pair is converted to bond pair, बस यहां पर आके छोड़ दो, ठीक है। तो ये स्पेशल केस है, ध्यान रखना। आगे बढ़े, तो ये कुछ कॉन्जुगेशन थे, ठीक है। अब आप यहां आ जाओ, अब हम बेटा सीख रहे हैं क्या, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाना सीखते हैं। अब देखो, अब आपने सभी प्रकार के कॉन्जुगेशन पढ़ लिए, अब अपन प्रैक्टिस करेंगे। देखो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना बढ़िया मजा आएगा आपको, उतना अच्छे समझ में आ जाएगी। देखना, यहां आ जाओ जरा, ठीक है। इसका मुझे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाना है, चलो बनाते हैं साथ में। पहले आप ट्राई करो फिर मैं बता, बनाता हूं, है ना। मैं आपको हिंट देता हूं क्या, इस कार्बन पर नेगेटिव चार्ज का मतलब इसके पास दो इलेक्ट्रॉन हैं, ठीक है। इस कार्बन पर नेगेटिव का मतलब दो इलेक्ट्रॉन हैं। क्या होता है, अब तुम्हें कॉन्जुगेशन पकड़ना है, कॉन्जुगेशन पकड़ना है पहले तो ये चेक करोगे ना रेजोनेंस हो रहा है कि नहीं हो रहा है। देखो क्या आ रहा है, लोन पेयर या नेगेटिव सिंगल डबल। देखो जरा, नेगेटिव सिंगल डबल मतलब कॉन्जुगेशन है, और कॉन्जुगेशन है तो कैसा बनाएँगे, lone pair is converted to bond pair and bond pair is converted to lone pair. ऐसी बनाते हो आप नेगेटिव चार्ज वाले में, ध्यान रखना, बताया था मैंने। अरे भूल गए क्या दादा? देखो कहां गया नेगेटिव वाला, कहां गया, कहां भाई? हाँ देखो, lone pair is converted to bond pair and bond pair is converted to lone pair. ये है देखो इस टाइप से, ठीक है। अब उसी को तुम्हें यहां अप्लाई करना है, बताओ जरा कैसे बनाऊंगा, देखना। ये लोन पेयर बेटा बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट हुआ तो यहां डबल आ गया, ठीक है, ये यहां डबल आ गया, सिंगल ओ, ओ पर क्या आएगा, नेगेटिव, ऐसा देख लो जरा। Lone pair is converted to bond pair and bond pair is converted to lone pair. मतलब ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां चले गए, किस पे, ऑक्सीजन पे चले गए, ठीक। और ये दोनों इलेक्ट्रॉन ने क्या कर लिया, बॉन्ड बना लिया। Lone pair is converted to bond pair, bond pair is converted to lone pair, ऐसा होता है, ठीक है। अगला देखना जरा, ध्यान से समझना बात को। ये देखो, अगर आपने ये बेसिक चीजें समझ ली ना, मतलब आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आगे आने वाले समय में मतलब आपको जिंदगी भर अच्छी लगेगी, आपके बच्चे आपसे बहुत खुश रहेंगे, है ना। ध्यान से देखना। नाइट्रोजन के पास क्या है बेटा, लोन पेयर। ध्यान से देखो, लोन पेयर है। इस वाले कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज का मतलब, पॉजिटिव चार्ज मतलब कार्बोकेटाइन, कार्बोकेटाइन मतलब वैकेंट ऑर्बिटल होगा। क्या करते हो इसमें, ये तो अभी पीछे पड़ा हमने, देखो जस्ट पीछे ये वाला केस है। Lone pair is converted to bond pair. देखो क्या करोगे, lone pair is converted to bond pair, यहां बॉन्ड बना देंगे। कैसा दिखेगा, ध्यान से देखिएगा, यहां बॉन्ड बनेगा तो डबल हो जाएगा, एन और नाइट्रोजन ने चार बना लिए बॉन्ड तो यहां प्लस आ जाएगा, और इसने कार्बन ने चार बना लिए तो न्यूट्रल रहेगा। देखो कितना अच्छा दिख रहा है। Lone pair is converted to bond pair, इधर लोन पेयर को बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट कर दो, ठीक है। अगला देखना जरा, ये कैसा दिख रहा है, अल्टरनेट डबल बॉन्ड दिख रहे हैं कि नहीं, डबल सिंगल डबल दिख रहे हैं बेटा कि नहीं, डबल सिंगल डबल देखना जरा कैसे करते हो, पहले चेक कर लेते हैं। डबल सिंगल डबल में क्या करते थे, थोड़ा रिवीजन भी हो जाएगा। हाँ ये रहा, देखो क्या करते थे, bond pair is converted to bond pair and simultaneously bond pair is converted to lone pair. ध्यान से देखना जरा, आराम से समझ लो सारी चीजें कैसे। Bond pair is converted to bond pair and simultaneously bond pair is converted to lone pair. मतलब ये वाला और ये वाला, ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहां आ गए और ये इलेक्ट्रॉन और ये इलेक्ट्रॉन इस जगह आ गया, मतलब यहां बॉन्ड बन गया, है ना, समझ रहे हो बात को। तो कैसा दिखेगा देखना, ये दोनों इलेक्ट्रॉन बेटा यहाँ आ गए ऐसा, और यहाँ क्या हो गया? सिंगल, ऊपर क्या आ गया? नेगेटिव, और इधर कार्बन पर क्या आ गया बेटा? पॉजिटिव। देखो भाई ये दोनों इलेक्ट्रॉन जब इधर आएँगे तो इस कार्बन का तो एक बॉन्ड कम हो गया ना, ठीक है। देखो जरा ऐसी दिखेगा, समझ लो आराम से, बहुत आराम से, तसल्ली से, जल्दीबाजी नहीं कोई, क्योंकि रेजोनेंस इफेक्ट या मेसोमेरिक इफेक्ट आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिर देखना ये bond pair is converted to bond pair, मतलब तुमने इस बॉन्ड को उठा के यहाँ रख दिया, इसको उठा के तुमने यहाँ रख दिया, और ये bond pair is converted to lone pair, ऐसा होता है, समझ रहे हो। तो ये कहानी है इसकी। अगला देखना जरा, प्लस सिंगल डबल। अब प्लस सिंगल डबल का कैसा होता था चेक कर लेते हैं जरा, हमें भी याद आ जाएगा, तुम्हें भी याद आ जाएगा। देखो अच्छा ये तो लोन पेयर वाले का है, प्लस सिंगल डबल कहाँ गया? हाँ ये देखो, प्लस सिंगल डबल का क्या होता है? Bond pair is converted to bond pair, ठीक है, bond pair is converted to bond pair. देखना जरा क्या करना है, ये जो बॉन्ड पेयर है देखो पाई इलेक्ट्रॉन ही मूव कराना है, एटम मूव मत करा देना है ना, मतलब सिग्मा बॉन्ड मूव नहीं करता, पाई बॉन्ड ही मूव करता है ना। तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन कौन से, ये और ये, ये कहां चला जाएगा, बॉन्ड इधर आ जाएगा, तो ऐसा दिखेगा। डबल हेडेड एरो से दिखाना है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को। तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन, ये वाला और ये वाला, यहाँ आ गया, तो यहाँ ऐसा आ गया, और ये प्लस कहाँ आ गया, इस जगह, तो यहाँ प्लस आ गया। देखो समझ रहे हो, देख लो आप आराम से देख लो, ये दोनों इलेक्ट्रॉन उठकर कहाँ आ गए, इन दोनों के बीच में, और ये प्लस वहाँ आ गया। ठीक, अगला देखना जरा, double headed arrow, double single double. अब नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन से ज्यादा होती है, है ना, लेफ्ट राइट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है, इतना तो पता होगा पीरियोडिक टेबल में। तो नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन की तरफ खींचेगा। देखो डबल सिंगल डबल में क्या करते थे, जो यहाँ कर रहे थे, bond pair is converted to bond pair, bond pair is converted to lone pair. देखना bond pair is converted to bond pair and simultaneously bond pair is converted to lone pair. तो कैसा दिखने वाला है, कैसा दिखने वाला है, ठीक ध्यान से देखो, ऐसा दिखने वाला है। देखना ये बॉन्ड पेयर यहाँ गया और ये बॉन्ड पेयर लोन पेयर में कन्वर्ट हुआ, तो यहाँ डबल आ जाएगा। ध्यान से देखना, ये इलेक्ट्रॉन और ये इलेक्ट्रॉन कहाँ चले गए, इधर, तो इस कार्बन पर क्या आ जाएगा, प्लस। तो ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ आ गए और ये दोनों इलेक्ट्रॉन यहाँ चले गए, तो एन पर क्या आ जाएगा बेटा, माइनस। ऐसा दिखेगा आपको। और ये बॉन्ड पेयर यहाँ शिफ्ट हो गया तो यहाँ पर डबल आ जाएगा। समझ रहे हो बात को, ऐसा होता है, एकदम क्लियर समझ लो भाई, आज ही है, मतलब जो भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की बात है, आगे आने वाले टाइम में बनवाऊँगा मैं आपसे कि भैया बनाओ इसका, ठीक। चलो भाई आगे बढ़े।
चलो थोड़े से बड़े बड़े कर लेते हैं, अभी तो एक एक छोटे छोटे कर रहे थे, बड़े बड़े खेलते हैं, मजा आएगा एकदम, ठीक है। आ जाओ, करना जरा शुरू, मैं आपको थोड़ी हिंट देता हूं, आप ही कर लोगे सारे। डबल हेडेड एरो, ऑक्सीजन के पास क्या है बेटा, लोन पेयर है ना, यहां से शुरू करो, यहां से शुरू करो, बाकी आप डबल सिंगल डबल से भी ले सकते हो, मैं यहां से बता रहा हूं, यहां से शुरू करो। कैसे? Lone pair single double, lone pair is converted to bond pair, bond pair is converted to lone pair. कैसा दिखने वाला है? ऐसा दिखेगा, ध्यान से देखना, यहां आ जाएगा double bond O H, oxygen ने तीन बॉन्ड बना लिए तो क्या आ जाएगा, प्लस, और इस कार्बन पर यहां पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव। नेगेटिव का मतलब ये दोनों इलेक्ट्रॉन इस, इस कार्बन के पास आ गए, इस कार्बन के पास, है ना, ऐसा दिखेगा आपको। मतलब आप यहां पर दो इलेक्ट्रॉन भी दिखा सकते हो ऐसे, ठीक, ऐसे दिखा सकते हो, लेकिन अपन दिखाते नहीं, अंडरस्टूड है कि उसके पास इलेक्ट्रॉन आ गए हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ो, अभी तो लोन पेयर सिंगल डबल खेल रहे थे, अब देखो जरा नेगेटिव सिंगल डबल भी तो खेल सकते हो, खेलते जाओ, क्या दिक्कत है। देखना, lone pair is converted to bond pair, अलग कलर से बनाएंगे अच्छा लगेगा, देखना, lone pair is converted to bond pair, simultaneously bond pair is converted to lone pair, ऐसा दिखेगा, दिख रहा है ना आपको, मजा आ जाएगा एकदम। देखो ध्यान से देखते जाना, यहां आएगा नेगेटिव, ठीक है, इस जगह यहां डबल, ये आया यहां डबल और यहां डबल, ओ एच पॉजिटिव, ऐसा दिखेगा। और देखो जरा, अरे अभी तो बहुत है, देखना, lone pair is converted to bond pair, देखो कॉन्जुगेशन है ना, negative single double, bond pair is converted to lone pair, कैसा दिखेगा देखो, एकदम आनंद आ जाएगा भाई जीवन में, देखना ऐसा डबल, यहां डबल, इस वाले कार्बन पर नेगेटिव आ जाएगा, मतलब लोन पेयर यहां आ गया, डबल ओ एच प्लस, ऐसा दिखेगा। और होगा देखो, कर लो, क्या दिक्कत है, और खेलते हैं, आ जाओ। Lone pair is converted to bond pair and simultaneously bond pair is converted to lone pair, कैसा दिखेगा? अब ये न्यूट्रल हो जाएगा, है ना, कैसा दिखेगा? ऐसा, इस तरीके से। देखो इस कंपाउंड का नाम है बेटा फिनॉल, क्या नाम है? फिनॉल, इसका नाम है फिनॉल। तो फिनॉल के पांच रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनते हैं, एक दो तीन चार पांच, पांच रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इसके बने। क्या हुआ देखना जरा, आप बोलोगे सर ये तो दोनों सेम दिख रहे हैं ना, बेटा ना, देखो double single double single double, यहां double single double single double, लेकिन यहां के जो डबल बॉन्ड हैं वो यहां बेटा सिंगल बन गए हैं, यहां के जो सिंगल हैं वो यहां बेटा डबल बन गए हैं, ठीक है, समझ गए ये? तो ये बेटा बॉन्ड मूव हो चुके हैं, जो पहले डबल था अब वो सिंगल है, जो आज सिंगल है वो कल डबल होगा, जो कल डबल है वो आज सिंगल होगा, है ना। वही है ये कहानी, मतलब alternate double single double single double switch होते हैं। ठीक है, अगला चलो शुरू करते हैं और बनाते हैं, मजा आ रहा है। ये बनाना सीख गया कैसे करना है। लोन पेयर बॉन्ड पेयर में, बॉन्ड पेयर लोन पेयर में, फिर नेगेटिव चार्ज आ गया मतलब लोन पेयर ही आ गया, फिर lone pair bond pair bond pair lone pair, फिर lone pair bond pair bond pair lone pair, फिर लोन पेयर, चलने दो, चला जाएगा। जब तक कॉन्जुगेशन है तब तक चलेगा, जब तक कॉन्जुगेशन रहेगा तब तक चलेगा। देखो आगे बढ़े, ध्यान से देखना, इस वाले का देखो कैसे बनाऊंगा, देखना डबल सिंगल डबल, सही है, डबल सिंगल डबल। ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन से ज्यादा है तो अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचेगा, तो ऐसा दिखेगा। देखना कैसे बनाते हो इसमें, bond pair is converted to bond pair and simultaneously bond pair is converted to lone pair. तो कैसा दिखेगा देखना जरा ध्यान से देखेंगे, double C H single O minus, इधर प्लस, इनको मत छेड़ना, ये वैसे के वैसे ही है। आगे बढ़ते हैं और देखो जरा, अब सुनना जरा, अभी तक क्या चल रहा था, लोन पेयर यहां बॉन्ड में जा रहा था, मतलब सॉरी लोन पेयर नहीं, bond pair, bond pair is converted to bond pair, simultaneously bond pair is converted to lone pair, यही हो रहा था। अब यहां क्या हुआ, ये बेटा प्लस बन गया, तो अब इसमें दूसरे टाइप का कॉन्जुगेशन आ गया, क्या, प्लस सिंगल डबल। देखो जरा, bond pair is converted to bond pair, ऐसा होता है प्लस सिंगल डबल में, है ना। तो कैसा दिखेगा, कैसा दिखेगा, अरे बता दो दादा, ऐसा दिखेगा। देखो ऐसा दिखेगा, बॉन्ड पेयर को तुमने शिफ्ट कर दिया, ठीक है, तो बेटा ये बॉन्ड पेयर को तुमने शिफ्ट कर दिया है, तो प्लस यहां आ गया। अब देखो आगे बढ़ाऊं, plus single double, bond pair is converted to bond pair, ध्यान से देखते जाना कैसा दिखेगा ये, डबल ऐसा, यहां plus double C H single O negative, ऐसा दिखेगा, सही है। अब देखो जरा, प्लस सिंगल डबल तो क्या होगा, अगला एक और लास्ट बन जाएगा, देखना, plus single double, bond pair is converted to bond pair, और जैसे ही यहां प्लस आएगा, क्यों ये इलेक्ट्रॉन यहां आएंगे तो यहां प्लस आएगा ना, तो ये लोन पेयर अपना इसको दे देगा, ठीक है, तो वापस वो सी एच ओ बना लेगा, तो लोन पेयर को बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट करा देना साइमल्टेनियसली। देखो ऐसा दिखेगा, डबल ऐसा ऐसा, और यहां सी एच डबल बॉन्ड हो, देखो जो आज डबल हैं वो कल सिंगल होंगे, जो आज सिंगल हैं वो कल डबल होंगे। मतलब एक स्ट्रक्चर में जो सिंगल था वो डबल में चला गया और जो डबल बॉन्ड था वो सिंगल बॉन्ड बन चुका है due to movement of pi electrons. इसी फिनोमेना को तो रेजोनेंस बोलते हो क्या बेटा, इसी फिनोमेना को ही रेजोनेंस बोलते हैं। ठीक, तो इस तरीके से आपको खेलना है, आपको ये चीजें अच्छी लगनी चाहिए। आप आराम से वीडियो को दोबारा से एक बार फिर देखना, पॉज करके फिर बनाना, मजा आ जाएगा आपको। मतलब अलग ही आनंद आता है बॉन्ड मूवमेंट कराने में, है ना। फन है भाई ऑर्गेनिक भी अपने आप में। ठीक है, चलो कुछ और सवाल। अरे बहुत प्रैक्टिस लाए अपन। चलो बनाओ जरा, ड्रॉ आर एस बनाओ, बनाओ, क्या करना है, बनाना सीख लो, अच्छा लगेगा। आगे भी आपको सारी ऑर्गेनिक समझ आ जाएगी, क्योंकि रेजोनेंस अपने आप में एक बहुत अच्छा इफेक्ट है, बहुत बार लगता है क्वेश्चंस में, रिएक्शंस में, हर जगह। चलो शुरू करें। प्लस सिंगल डबल, यहां से देखना जरा, प्लस सिंगल डबल, क्या करूंगा, bond pair is converted to bond pair. ठीक, यहां से शुरू कर रहे हैं, तो यहां प्लस आ जाएगा, इस डबल को यहीं बनाए रखने दो और ये यहां जाएगा। देखो प्लस सिंगल डबल, ये बॉन्ड यहां चला जाएगा, ऐसा आ गया। ठीक, अगला देखना, plus single double, bond pair is converted to bond pair, ऐसा दिखेगा, ऐसा ऐसा, और यहां प्लस। देखो तो प्लस सिंगल डबल एक बार कराया, यहां प्लस आया, प्लस सिंगल डबल एक बार और कराया, यहां प्लस आया। इस तरीके से बना सकते हो, है ना। मतलब पूरा का पूरा बॉन्ड पेयर तुम शिफ्ट कर रहे हो, पूरा बॉन्ड ही शिफ्ट कर रहे हो एक तरीके से। ठीक है, आगे बढ़े। चलो भाई इसका बताना, ऑक्सीजन के पास, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर दो होंगे, लेकिन एक बार में एक ही पार्टिसिपेट करने जाता है, है ना। तो मैं कैसे बना रहा हूं, एक लोन पेयर बना रहा हूं, एक नहीं बना रहा, मतलब अंडरस्टूड है कि दो हैं इसके पास, एक बना रहा हूं बस, देखना आप जरा। लोन पेयर सिंगल डबल मिलेगा कॉन्जुगेशन। आपको कॉन्जुगेशन पता होना चाहिए तभी आप बता सकते हो कि हाँ इसमें रेजोनेंस होगा, मतलब आप तभी बना सकते हैं। लोन पेयर सिंगल डबल, देखना lone pair is converted to bond pair बेटा, और bond pair is converted to lone pair, इस तरीके से बनाना है। ठीक है, लोन पेयर बॉन्ड पेयर में और बॉन्ड पेयर लोन पेयर में कन्वर्ट कर देंगे। कैसा दिखेगा, ये ऐसा ही रहेगा, यहां डबल आ जाएगा, ऑक्सीजन ने तीन बॉन्ड बना लिए तो प्लस, और यहां क्या आ जाएगा माइनस, ऐसा देखो भाई ये लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट हुआ, यहां एक डबल और एक बॉन्ड और आ जाएगा, और ये बॉन्ड पेयर लोन पेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब अगला देखना जरा इसका आगे का।
और बना लेता हूं, क्या? Lone pair is converted to bond pair and bond pair is converted to lone pair. कैसा दिखेगा? ऐसा दिखेगा। ओ यहां प्लस, ये डबल, यहां डबल आ जाएगा। देखो ये लोन पेयर यहां बॉन्ड पेयर में आएगा तो यहां डबल, और ये बॉन्ड पेयर लोन पेयर में तो यहां नेगेटिव, ऐसा। और बना लो, lone pair is converted to, देखना बेटा, lone pair is converted to bond pair और bond pair is converted to lone pair. ये भी तो कॉन्जुगेशन है, है ना। तो कैसा दिखेगा देखो, ऐसा दिखेगा। देखो ओ यहां डबल, यहां नेगेटिव, यहां पॉजिटिव और यहां डबल, ऐसा दिखेगा। ठीक है, समझ रहे बात को? और देखो और भी होगा अभी, देखो lone pair is converted to bond pair, bond pair is converted to lone pair. देखो और बना लो, मतलब ऐसे आप खेल सकते हो, बॉन्ड मूवमेंट कराना है आपको बस, है ना। यहां डबल, यहां नेगेटिव, यहां डबल, ठीक। और इसके बाद lone pair is converted to bond pair, bond pair is converted to lone pair, आप यहां पहुंच जाओगे, ये इसी जैसा बन जाएगा। तो एक दो तीन चार पांच बनेंगे आपके, देखना सही है। एक तो ये खुद ही हो गया और बाकी नेगेटिव कहां कहां आया, एक दो तीन चार और एक ये पांच। देखो नेगेटिव यहां आया पहली बार, फिर वो नेगेटिव यहां आ गया, फिर यहां आ गया, फिर यहां आ गया और वापस वही बन गया। मतलब आपको बस बॉन्ड का मूवमेंट कराते जाना है कॉन्जुगेशन देखते हुए, बस इतना सीख लो, काम हो जाएगा। ठीक, चलो आगे बढ़े, अगला करो जरा, बनाओ बनाओ, ट्राई करो साथ में, तभी मजा आएगा। पहले कॉन्जुगेशन पहचानो किस टाइप का है, पहचानो जरा कैसा है, पॉजिटिव लगा है और यहां पर क्या है, इसके पास दो दो लोन पेयर है, मैं सिर्फ एक ही बना रहा हूं। कार्बोकेटाइन का मतलब vacant orbital, lone, lone pair is converted to bond pair, यही होता है, lone pair is converted to bond pair. तो कैसा दिखेगा, C H two double bond O H plus, ठीक है। इसका एक और भाई बनाता हूं मैं, चलो इसका बताओ, C H two single bond N H two, ये बताओ, यहां प्लस यहां लोन पेयर, क्या करोगे, ये लोन पेयर, ये vacant orbital, lone pair is converted to bond pair. देखो सिमिलर टाइप के क्वेश्चन देख लोगे तो समझ जाओगे क्या करना है। देखना इसमें ये बन जाएगा प्लस, अगर मेरे पास ऐसा होता C H two plus single bond S H, sulphur के पास दो दो लोन पेयर होते हैं, एक ही बना रहा हूं, lone pair is converted to bond pair, क्यों, यहां वैकेंट ऑर्बिटल होगा। तो ये सारे सेम पैटर्न पे बनना है, देखो सेम पैटर्न पे बनना है सारे, लोन पेयर को बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट करना है, ठीक है। चलो भाई अगला ट्राई करोगे, पॉज करो और ट्राई करो, आंसर आना चाहिए भाई, आंसर बनाने चाहिए आपको सारे, तभी मजा आएगा। पॉज करो, ट्राई करो, वापस आओ, हम यही मिलेंगे, ठीक। मैं शुरू कर रहा हूं। प्लस सिंगल डबल, देखना प्लस सिंगल डबल में क्या होता है, bond pair is converted to bond pair, ठीक है। तो पहला दिखेगा ऐसा, कैसा, ऐसा डबल सी एच टू, इस प्रकार। अब चलने दो झमाझम मामला, अब तो झमाझम कॉन्जुगेशन है। देखो plus single double again again again, क्या bond pair is converted to bond pair again. देखो कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। देखो प्लस ऐसा ऐसा डबल बॉन्ड सी एच टू। अब फिर से देखो प्लस सिंगल डबल आगे भी मिल रहा है, अरे बेटा आगे भी मिल रहा है। Bond pair is converted to क्या होता है, बॉन्ड पेयर। तो कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। अरे अब तो बना लोगे, अब भी नहीं बना पाए तो क्या किया जीवन में। अगला एक और बनाऊंगा देखना, plus single double bond pair is converted to bond pair, सीख गए अब तो, ठीक है। इस तरीके से आप बनाओगे काम हो जाएगा, ठीक है। चलें फिर आगे, एकदम खत्म, ठीक। चलो आगे चलो कुछ और हो जाए, अरे क्या जा रहा है अपना रेडिकल वाला एनाइन वाला सब सीखेंगे अपन, ठीक। चलो भाई रेडिकल वाला बताएंगे। अब रेडिकल में बॉन्ड ब्रेकिंग कैसे दिखाते वो देखना। रेडिकल में बॉन्ड ब्रेकिंग हम ऐसे दिखाते हैं कि एक काम करते हैं, इसको थोड़ा सा बड़ा बना लेते हैं, काफी छोटा है ये रेडिकल वाला, थोड़ा सा बड़ा बना लेते हैं ऐसा, ठीक है। ध्यान से देखना, यहां क्या है बेटा, रेडिकल ऐसा, ठीक, ये डबल, ये डबल और ये डबल ऐसा है। अब देखो जरा, इसका मैं जब पहला स्ट्रक्चर बनाऊंगा, देखना ध्यान से, यहां ध्यान से, कहां जा रहे हो, इधर इधर इधर, देखो जब मैं इसका बनाऊंगा ये आधा आधा तोड़ देना, मतलब बीच से तोड़ देना, ठीक, तो ऐसा दिखेगा, देखना यहां रेडिकल आएगा, वो इससे कंबाइन हो जाएगा, <coughs> सॉरी, यहां सी एच टू, यहां रेडिकल, ऐसा दिखेगा, देखो सही है। तो यहां डबल, यहां रेडिकल। अब क्या करोगे बेटा, इधर फिर से ये टूटेगा ना, आधा आधा तोड़ दो ऐसे, इस तरीके से दिखाते हैं इसमें ना, तो कैसा दिखेगा आपको देखो, यहां रेडिकल बनेगा, यहां रेडिकल, ये रेडिकल इससे जुड़ जाएगा, यहां एक रेडिकल आ जाएगा, है ना, यहां रेडिकल और ये रेडिकल इससे जुड़ गया ऐसा, ठीक। और देखो अब क्या होगा, ये आधा आधा टूट जाएगा फिर से, ठीक है, यहां रेडिकल, यहां रेडिकल, ये इससे जुड़ जाएगा, यहां एक नया रेडिकल, ठीक है, यहां एक नया रेडिकल आ जाएगा, ठीक है। अब फिर से देखो, ये बॉन्ड आधा आधा तोड़ो, आधा यहां आधा यहां, एक रेडिकल यहां एक यहां, ये इससे जुड़ जाएगा, एक रेडिकल यहां बन जाएगा, ठीक है।
तो आपको ऐसा दिखेगा, ऐसा ऐसा, यहां डबल, यहां सी एच टू और रेडिकल, देख लो जरा, सही है, सही है ना। देखो यहां रेडिकल आया, ये इससे जुड़ गया, ठीक, और यहां रेडिकल आया, देखो एक यहां आया, एक यहां आया, ठीक है। अब ये वाला रेडिकल इससे जुड़ गया और एक ऊपर रेडिकल आ गया, समझ गए कहानी। तो जो कल डबल थे वो आज सिंगल होंगे, और जो कल सिंगल थे वो आज डबल होंगे रेजोनेंस करने के बाद, है ना। अगला देखो जरा ध्यान से, एक और कर लेते हैं। चलो भाई बताओ कैसा वाला कॉन्जुगेशन है? नेगेटिव सिंगल डबल वाला कॉन्जुगेशन है। देखना नेगेटिव सिंगल डबल वाला है तो lone pair is converted to bond pair, bond pair is converted to lone pair. ऐसा खेलते जाओ, बस कहानी खत्म है। लोन पेयर को बॉन्ड पेयर में, बॉन्ड पेयर को लोन पेयर में बनाएंगे बेटा, ऐसा lone pair bond pair bond pair lone pair, खेलते जाओ खेलते जाओ खेलते जाओ खेलते जाओ, ऐसे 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 ऐसे, देखो इस तरीके से lone pair bond pair bond pair lone pair. अगला फिर से देखेंगे, lone pair bond pair bond pair lone pair, ठीक है। कैसा दिखेगा? ऐसा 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 ऐसा, डबल डबल, यहां माइनस, यहां डबल सी एच टू। एक और बार हो जाए, एक और बार हो जाए, lone pair bond pair bond pair lone pair, है ना, ऐसा दिखेगा, ठीक। तो कैसा दिखेगा? ऐसा ऐसा ऐसा, और सी एच टू के ऊपर नेगेटिव, देखो lone pair bond pair bond pair lone pair, घुमाते जाओ घुमाते जाओ घुमाते जाओ। जो कल डबल थे वो आज सिंगल होंगे, जो कल सिंगल थे वो आज डबल होंगे, ठीक है। चलो भाई चलें आगे। अब आपको मैं एक सवाल पूछता हूं, ठीक है, एक क्वेश्चन कर लो जरा ध्यान से। इधर क्वेश्चन ये है, total number of, total number of compounds, total number of compounds exhibit resonance. Resonance होना कहां पर है? मतलब कंपाउंड बनाऊंगा तो आपको बताना रेजोनेंस कहां कहां है। मतलब आपको चेक क्या करना है, आपको चेक ये करना है कि कॉन्जुगेशन है या नहीं, बस इतना कर देना, ठीक है। चलो पहला लिख रहा हूं, ऐसा ऐसा ये ये प्लस, दूसरा ऐसा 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 डबल डबल, तीसरा, तीसरा यहीं लिख लेते हैं, थर्ड डबल सिंगल ओ एच, चौथा ऐसा ऐसा ऐसा, ठीक है, यहां डबल। पांचवा ऐसा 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 ऐसा। सिक्स्थ ऐसा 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 ऐसा। सेवेंथ ये double single B H two, ठीक है, पॉजिटिव सिंगल डबल नेगेटिव, ऐसा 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 भाई साहब, ऐसा भाई साहब, कैसा भाई साहब, ऐसा, यहां नेगेटिव, ठीक है। नाइन्थ यहां डबल, यहां नेगेटिव, ठीक। और कुछ? चलो भाई इनमें बताओ किस किस में रेजोनेंस है और किस किस में नहीं है। मतलब तुमको चेक क्या करना है, कॉन्जुगेशन चेक करना, जितने मैंने पढ़ाए थे बस वो कॉन्जुगेशन याद कर लेना है ना। चलो मैं बताता हूं कैसे। यहां एक ही डबल बॉन्ड है और ये प्लस यहां लगा, चेक कर लो, प्लस सिंगल, ऐसे पढ़ूंगा, प्लस सिंगल, यहां सिंगल आया है, मतलब ये कॉन्जुगेशन नहीं है। क्या होता कॉन्जुगेशन? प्लस सिंगल डबल, उसको कॉन्जुगेशन बोलते हैं, इसको नहीं बोलेंगे। क्यों? प्लस सिंगल सिंगल, ये थोड़ी कॉन्जुगेशन होता, पागल हो क्या? Plus single single not conjugation है ना, मतलब प्लस सिंगल सिंगल कॉन्जुगेशन नहीं है, प्लस सिंगल डबल होता तो कॉन्जुगेशन होता, मतलब इसका आंसर बेटा नो आएगा, नो आएगा, है ना। अगला बताओ, इसमें रेजोनेंस नहीं है। अगला डबल लगा है, यहां भी डबल लगा है, कोई चार्ज है नहीं है, डबल है, सिंगल है, फिर सिंगल है, फिर डबल है, अल्टरनेट डबल नहीं है। अल्टरनेट का मतलब क्या होता है? एक छोड़कर एक। अगर बेटा एक जगह डबल था, दूसरी जगह सिंगल था, तो उसके जस्ट बाद डबल आना चाहिए था। देखो यहां डबल है, सिंगल है, फिर सिंगल है, आपको अल्टरनेट डबल देता तो कॉन्जुगेशन होता, तो इसका आंसर भी क्या है बेटा? नो है। समझते जाना बात को, है ना। इसका भी आंसर क्या है बेटा? नो है। अगला देखो इधर, यहां ऑक्सीजन के पास बेटा लोन पेयर है, ठीक है, lone pair single double O M G conjugation, मतलब yes, lone pair single double conjugation है, यस रेजोनेंस है। अगला देखो सिंगल डबल सिंगल, बेटा अल्टरनेट सिंगल बॉन्ड कॉन्जुगेशन नहीं, अल्टरनेट डबल होना चाहिए। देखो यहां सिंगल है, फिर डबल है, फिर सिंगल है, कैसा होना चाहिए था? डबल फिर सिंगल फिर डबल, तो रेजोनेंस बोलते हैं। तो ये रेजोनेंस नहीं है, ये रेजोनेंस है। अल्टरनेट डबल कॉन्जुगेशन होता है, ऐसा नहीं कि सिंगल डबल सिंगल आ गया तो कॉन्जुगेशन बोलने लगो। अगला देखो radical single double, radical single double मतलब कॉन्जुगेशन, आंसर यस। देखो radical single double conjugation yes आएगा। अगला बताओ सेवेंथ वाले में, सेवेंथ वाले में बोरॉन के पास बेटा, बेटा क्या है, वैकेंट ऑर्बिटल ये रख रहा है, देखना जरा, vacant orbital single double, vacant orbital single double, ये भी तो कॉन्जुगेशन है, मतलब इसका आंसर क्या आएगा, यस। अरे बेटा ये वैकेंट ऑर्बिटल इसके साथ कॉन्जुगेशन कर लेगा, ठीक है। अगला देखो, नेगेटिव सिंगल सिंगल, डबल यहां आना चाहिए था, डबल तो बहुत दूर चला गया। नेगेटिव सिंगल सिंगल आ रहा है, डबल तो उसके बाद है। आंसर क्या आएगा इसका, नो आएगा। अगला नाइन्थ नंबर फटाफट बताओ, नेगेटिव सिंगल डबल, मतलब आंसर क्या आएगा, यस आएगा, कॉन्जुगेशन है ना ये, तो बस आपको कॉन्जुगेशन ध्यान रखना है। Radical single double, alternate double, negative single double, lone pair single double, positive single double, ये सारे, ठीक है, इस तरीके से। चलें आगे, चलो भाई ये है आप लोगों के लिए होमवर्क। मैंने आपको ड्रॉ करना सिखा दिए, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आपने अच्छे से सीख लिए। अब एक जेई एडवांस का बहुत ही धमाकेदार सवाल आया था, total number of resonating structure आपको इसके बताने। वैसे तो उन्होंने थोड़ा सा और रिएक्शन के अकॉर्डिंग पूछा था, मैं आपको यहां से बता देता हूं कि इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आपको बताने हैं ना, तो आपको इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बताने कितने हैं, ठीक। क्वेश्चन में तो ऐसा भी था कि OH लगा हुआ था, फिर बेस के साथ रिएक्शन, एसिड बेस रिएक्शन वगैरह, तो वो छोड़ो, अल्टीमेटली ये बनेगा, इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे, है ना। तो आप मुझे बना के बताना इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कितने बनेंगे। मैं आपको हिंट दे दूं, चलो हिंट लेके जाओ। क्या लोन, अ, यहां क्या है, नेगेटिव सिंगल डबल है, देखो नेगेटिव सिंगल डबल, तो लोन पेयर बॉन्ड पेयर में, बॉन्ड पेयर लोन पेयर में, यहां नेगेटिव आएगा आप घुमा देना, फिर नेगेटिव सिंगल डबल, फिर यहां नेगेटिव आएगा, negative single double, negative single double, ऐसे करते जाना, बनाते जाना, है ना। मैंने आपको हिंट दे दी है, ज्यादा हिंट देंगे तो आप आंसर ही लिख देंगे सीधे, है ना। ज्यादा हिंट का मतलब सीधे आंसर ही पता चल जाएगा आपको। बहुत बढ़िया सवाल है, ध्यान से, ठीक है। नेक्स्ट टर्न पे मुलाकात होगी, जब तक आप रेजोनेंस को अच्छे तरीके से रिवाइज करके आना, ठीक है, समझ रहे हो बात को। बहुत बढ़िया होमवर्क है, आप करके आना इसको नेक्स्ट टर्न पे, बताना मुझे आंसर क्या आया, ठीक। तो रेजोनेंस हमने सीख लिया, बहुत बेसिक सी चीजें क्या क्या रेजोनेंस में होती हैं, कॉन्जुगेशन हमने सीख लिया, और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर सबसे बड़ी चीज ड्रॉ करना सीख लिया हमने, है ना। तो ये बहुत अच्छी चीज है जो आपने अभी सीख ली है, ये आगे आपको कभी परेशान नहीं करेगी, ठीक है। चलो फिर अपन आगे बढ़े। चलो जाते जाते हम आपको बोलना चाहते हैं, आप लोग यहां तक आए, एकदम दिल से बोलना चाहता हूं, बहुत दिनों से मेरे दिल में एक बात रह गई थी, बोलना तो चाह रहा था लेकिन बोल नहीं पा रहा था। आप लोग यहां तक आए, सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much. आप लोग यहां पर आए और आपने हमसे रेजोनेंस पढ़ा, ठीक है। अच्छे तरीके से नोट्स बनाओ, नोट्स आपके बहुत सुपर होने चाहिए, जितने अच्छे आपके नोट्स उतनी अच्छी आपकी केमिस्ट्री। जिसके नोट्स खराब, बर्बाद नोट्स बनाते हैं ना जो लोग, बर्बाद एकदम, उनकी केमिस्ट्री कभी ढंग की नहीं होती, ठीक है। कई लोग कहते हैं कि नहीं नोट्स में क्या रखा है, नोट्स में ही सब कुछ रखा है।
ऐसा नहीं है कोई इंसान पेपर देने जाता है तो वो उसके पास नोट्स नहीं होते, मतलब जो सिलेक्ट होता है ना बच्चा, उसके नोट्स बढ़िया होते हैं, ऐसा नहीं कि उसके नोट्स ही नहीं होते। तो नोट्स तो बनाने ही हैं आपको, आपको अपनी लैंग्वेज में लिखना है, कुछ भी आप अपनी ट्रिक बनानी है, सारी चीज़ें खुद से करनी है। बस हम तरीका बता दे रहे हैं, जो भी लेक्चर आ रहा है उसको आपको ये मान लीजिए कि, अ, रेजोनेंस का जैसे लेक्चर है, इसको आप तीन पेज या चार पेज के अंदर समराइज कर लें कि क्या-क्या चीज़ें हमने बताई हैं इसमें। इस तरीके से आप नोट्स अपने बनाते जाएं, ठीक, शॉर्ट नोट्स बनाते जाएं। और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें, जैसे आज के लेक्चर में कॉन्जुगेशन सबसे बढ़िया चीज़ है, तो आप ए फोर साइज का एक पेज लो, कॉन्जुगेशन लिख लो सभी जगह, मतलब एक पेज में कॉन्जुगेशन लिख लो लाइन से, पहला ये होता है, दूसरा ये होता है, तीसरा ये होता है, जो भी आपका स्टडी रूम हो उसमें चिपका लो। जिनके पास स्टडी रूम नहीं है वो किचन में चिपका लो, किचन में बहुत जल्दी चीज़ें याद होती है, <laughs> है ना। मतलब आपको करना क्या है, एक पेज में सारा कॉन्जुगेशन लिखकर आपका जहां भी आप घूमते रहते हो घर में दिन भर, जहां भी आपकी नजर पड़ती है वहां चिपका लो, ठीक है। दो चार दिन पांच दिन में अपने आप याद हो जाएगा, ठीक। घर वालों को ही बताओगे, घर वाले बोलेंगे अच्छा ये <laughs> है ना, मतलब घर वालों को भी कॉन्जुगेशन बताओगे, पापा positive single double, mummy lone pair single double, <laughs> है ना। चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट टर्न पे, तब तक के लिए ओके बाय।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.